Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, LUNC से रिलेटेड हम लोगों को एक नए प्रपोजल का वेट था। 3 मई को उस नए अपग्रेडेड प्रपोजल को LUNC कम्युनिटी द्वारा पूरी की पूरी crypto मार्केट के सामने रखा गया। अब उस अपडेट के बाद different different type of articles आने शुरू हो चुके हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये 3 आर्टिकल जो मुझे दिखे, ये मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। देखिए, कहीं ना कहीं पर 2 दिन पहले एक आर्टिकल आता है कि LUNC का प्राइस यूएसडी में डॉट के बाद ट्रिपल जीरो के साथ 15 जा सकता है। अब उसका रीजन क्या है? उसका रीजन है रिसेंटली जो 2.1.0 अपग्रेड प्रपोजल आया है। इस प्रपोजल के अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं पर वैलिडेटर्स को कमीशन की बात की गई है, दूसरा बर्निंग की बात की गई है, तीसरा टैक्स बर्न प्रपोजल पर एक प्रॉपर अपडेट की बात की गई है, और कहीं ना कहीं पर मॉडिफाइड किया जाएगा वर्जन 0.30.0 को। और यहां पर कहीं ना कहीं पर minimum 5% of commission to all the validators, इसका भी बात की गई है। उसके बाद जितनी भी LUNC ब्लॉकचेन के अंदर टेरा ब्लॉकचेन सिस्टम में जो बग्स आती हैं टाइम टू टाइम, उन्हें भी कहीं ना कहीं पर प्रॉपर फिक्स करने की बात की गई है। और कहीं ना कहीं पर एक प्रॉपर सॉफ्टवेयर गवर्नेंस प्रपोजल जो है उसका 2.1.00 वर्जन भी जो है उसकी लॉन्च करने की बात की जा रही है। मतलब अभी तक 3 मई को कुछ चीजें जो है वो क्लियर की गई हैं और फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी कुछ चीजों को क्लियर करने की बात की जा रही है। अब इस प्रपोजल के बाद कहीं ना कहीं पर आप ये देखिए कि point triple zero fifteen USD का जो प्राइस है वो आईएनआर के टर्म में बनता है लगभग 12 पैसे का। अब अगर LUNC आज के रेट से इस प्राइस पर जाता है तो डेफिनेटली एक अच्छी रिकवरी तो हम लोगों को देखने को मिल जाएगी। यहीं पर अगर हम दूसरी बात करें कि terra classic का 3 मई के बाद अचानक से 11% का फॉल क्यों आया, यह देखना जरूरी है, क्योंकि LUNC के अंदर बाइंग बहुत ज्यादा है। डेफिनेटली LUNC जो है वो luna का प्रोजेक्ट है और luna पर लोगों ने, बड़े इन्वेस्टर्स ने एक टाइम पर बहुत बड़ा बिलीव कर भी रखा था। तो एक मिलियंस में luna coin को बाय करके रखना और जब 10 से 15% की रिकवरी का एक हाइप बनना, एक न्यूज़ बनना, एक नया प्रपोजल आना, तो वो कहीं ना कहीं पर डायरेक्ट अंदेशा करता है कि इसकी सेलिंग ऑफ होगी। तो कहीं ना कहीं पर इस आर्टिकल का तो सिंपल रीजन ये है कि सेलिंग ऑफ की वजह से luna जो है 11% डाउन दिखा। लेकिन अगला आर्टिकल जो है अब वो बहुत इंटरेस्टिंग है। आप यहां देखिए, जो terra classic का फाइनल विजन बताया जा रहा है, वहां पर कहीं ना कहीं पर टेरा कम्युनिटी के जो डेवलपर्स हैं Edward Kim, वो बोल रहे हैं कि बर्न टैक्स और साथ में प्रपोजल ऑफ LUNC जो है वो इसको वन डॉलर तक रीच करवा सकता है। हालांकि वन डॉलर रीच का अभी तक इस प्रपोजल में कोई भी बात नहीं की गई है। इस प्रपोजल में five percent minimum, sorry five percent commission validator की बात जरूर की गई है। नए बग्स अगर कोई आते हैं तो उनको टाइम टू टाइम फिक्स की बात की गई है और नया वर्जन 2.1.0 की बात भी की जा रही है। अब कहीं ना कहीं पर देखिए बहुत बड़ा गैप आपको इन्हीं दोनों आर्टिकल में समझ आ रहा है। एक आर्टिकल को देखकर लग रहा है कि 12 पैसे तक कॉइन जा सकता है, एक को लग रहा है कि आने वाले बुल रन में या आने वाले कुछ टाइम में यह वन डॉलर या उससे प्लस का जा सकता है। तो कहीं ना कहीं पर आप ये देखिए कि टेरा कम्युनिटी के जो मेंबर्स हैं वो खुद ये मानते हैं कि जो हम टाइम टू टाइम नया प्रपोजल लेकर आ रहे हैं, जो टेरा ब्लॉकचेन की हॉल्ट की वजह से मई 2021 में प्रॉब्लम आई, आज उस पूरी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए टेरा कम्युनिटी रेडी हो चुकी है। अब यहीं पर जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल कर आता है वो निकल कर आता है डेली ट्रेडिंग वॉल्यूम का, क्योंकि cryptocurrency मार्केट हो या कोई भी ट्रेडिंग मार्केट हो, जिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट की डेली ट्रेडिंग वॉल्यूम का इंपैक्ट होता है उसके अंदर हम लोगों को एक स्टेबल जोन आने वाले फ्यूचर में, मतलब कहीं ना कहीं पर अगर किसी भी मार्केट में जब आप एक बिगेस्ट या बुल रन देखते हो तो उस बुल रन में ऐसे सस्टेनेबल प्रोजेक्ट की ग्रोथ जरूर होती है जिसको बेरिश टाइम में लोगों ने प्रॉपर वॉल्यूम के हिसाब से, ट्रेडिंग वॉल्यूम के हिसाब से एवरी 24 आवर में मेंटेन रखा है। तो अब आप ये देखिए कि 428 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप जो कभी 580 मिलियन डॉलर की मार्केट कैप बन जाती है, मतलब आज इतना बेरिश मूड है, लोग टेरा LUNC पर बिलीव भी नहीं करते हैं, उसके बावजूद भी LUNC की जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो कहीं ना कहीं पर टॉप 100 प्रोजेक्ट में इसको साबित कर रही है स्टार्टिंग से। हालांकि luna जो था वो टॉप 10 का प्रोजेक्ट था, लेकिन LUNC भी इतना डाउन जाने के बावजूद भी कहीं ना कहीं पर जो उसका ट्रेडिंग वॉल्यूम का इंपैक्ट है वो कहीं ना कहीं पर इसको टॉप 100 के रैंक में रखा गया है। अब इस इंपैक्ट से देखें, अगर ऐसी ट्रेडिंग वॉल्यूम लगातार चलती रही तो नेक्स्ट बुल रन तक हो सकता है अगर टेरा ने बर्न टैक्स किया और टेरा LUNC आर्मी ने terra classic को बर्न करने में अपने और ज़्यादा एफर्ट्स किए, LUNC की जो सप्लाई मोर देन 6 ट्रिलियंस हो चुकी है, इस सप्लाई को एक लेवल तक अगर बर्न किया गया तो कहीं ना कहीं पर इस आर्टिकल में लिखी हुई बात भी सच हो सकती है। अब ये जो आर्टिकल है ये कहीं ना कहीं पर किम बर्नर्स के नाम से ही है, एडवर्ड किम के नाम से ही है, और एडवर्ड किम आप सब लोग जानते होंगे टेरा LUNC कम्युनिटी या फिर हम बोले टेरा फाउंडेशन के ब्लॉकचेन के कहीं ना कहीं पर डेवलपर का नाम ही है। तो उनके नाम से ये आर्टिकल आना ये भी कहीं ना कहीं पर एक इंपैक्ट डाल रहा है। इसमें सबसे बड़ा इंपैक्ट तो है जो डेली ट्रेडिंग वॉल्यूम है, लेकिन कहीं ना कहीं पर जो एक ईजी प्रेडिक्ट हम कर पा रहे हैं ना इस प्रपोजल के वजह से। अब इस प्रपोजल से देखिए आपको अप्रोक्स 14% की रिकवरी तो दिख रही है। हालांकि 5 और 6 जून जो दो टफ डेट गई हैं पिछली, जहां पर एक दिन बाइनेंस को मतलब ऐसी ऐसी ने बाइनेंस के अगेंस्ट लिख दिया और top most project Polygon, Cardano, Solana, XRP, इथेरियम, इन प्रोजेक्ट के अगेंस्ट में एसआईसी ने कहीं ना कहीं पर सिक्योरिटी इशू डाल दिया। फिर कहीं ना कहीं पर एसईसी ने 6 जून को कॉइन बेस के अगेंस्ट डाल दिया। ऐसे टाइम पर भी अगर आपको LUNC के अंदर कहीं ना कहीं पर एक इंपैक्ट दिखा है, ग्रीन इंपैक्ट, चाहे वो 10 से 15% का है, लेकिन वो कहीं ना कहीं पर आप ये देखिए बेरिश मोड में, मतलब इस प्रपोजल ने कहीं ना कहीं पर अपना जो एक मतलब पॉजिटिव इंपैक्ट है वो तो जरूर दिखाया है। It means 2.0 upgrade proposal जो किया गया है, जहां पर मिनिमम वैलिडेटर की कमीशन 5% तक की गई है, और कहीं ना कहीं पर अगली जो डेट है वो जून 14 जो सबसे इंपॉर्टेंट डेट होने वाली है। अब वो इंपॉर्टेंट डेट जो है वो फोर्टीन्थ ऑफ जून तक मेरे हिसाब से टेरा LUNC में हमें ग्रोथ देख सकते हैं। अगर फोर्टीन्थ ऑफ जून तक ये प्राइस इस पर्टिकुलर मूवमेंट पर आ गया, 12 पैसे तक आ गया, तो मेरे हिसाब से सेलिंग ऑफ बहुत अच्छा पॉइंट भी बन सकता है। फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं इस आर्टिकल की तरफ ध्यान दे रहा हूं तो ये आर्टिकल का कंप्लीट फोकस जो है वो डेली ट्रेडिंग वॉल्यूम पे है, इसके साथ साथ बर्न रेट को एक्सिलरेट करने में है। और यही बात मैं आपको कह भी चुका हूं, जब तक बर्न रेट के ऊपर फोकस नहीं करेगी टेरा LUNC आर्मी, और 6 ट्रिलियन हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं इतनी बड़ी सप्लाई इस पर्टिकुलर स्टेबल जोन के टोकन से, तो कहीं ना कहीं पर जब तक बर्न पर पूरी, अ, मतलब फोकस नहीं होगा, बाइनेंस और ज़्यादा बर्न नहीं करेगा, कुछ और नए प्रोजेक्ट अगर टेरा LUNC को बर्न करने की सपोर्ट नहीं करेंगे, और इसके अलावा अगर LUNC आर्मी खुद से terra classic को प्रॉपर तरीके से बर्न नहीं करेगी तो ये वन डॉलर नहीं जा सकता। अदरवाइज इस लाइन में साफ लिखा है the LUNC hype is to see is underline value hit one dollar in the next major crypto bull market. मतलब next major crypto bull market means आप ये समझ सकते हैं 2024 के एंड तक, 2024 के अप्रैल और मई में जो नेक्स्ट bitcoin हॉल्विंग होनी है वहीं से कहीं ना कहीं पर एक बुल मार्केट का ट्रेंड चलेगा। और जैसे अगर हम 2021 को कंपेयर करें या 2016 को कंपेयर करें, 2021 में जब bitcoin की, अ, हाल्विंग 2020 में, उसके बाद एक साल बाद बुल ट्रेंड आया, लेकिन उस टाइम पर मार्केट में लोग कम थे। तो आज आप देखिए कि मार्केट के अंदर इस टाइम पर नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स बहुत ज़्यादा है, तो लोगों का एकदम bitcoin हॉल्विंग पर बहुत ज़्यादा एक डिपेंडेंसी फैक्टर बन जाता है, लोग उसका वेट बहुत ज़्यादा ज़्यादा कर रहे हैं, तो उससे ट्रेडिंग पर एक इंपैक्ट आएगा। तो हो सकता है कि ये बुल रन हमें 2024 के ये जुलाई अगस्त सितंबर के महीनों में देखने को मिले और एंड ऑफ 2024 तक टेरा LUNC जो है वो इस पर्टिकुलर वन डॉलर के मार्क को टच करे। अगर वन डॉलर के मार्क को टच नहीं भी करता, ओके, अगर मैं इसको आईएनआर के टर्म में 2 या 3 रुपए भी एक्सेप्ट करूं तो भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है। वन डॉलर तो आप भूल जाइएगा, क्योंकि वहां तक बहुत कम लोग होंगे जो इस चीज को होल्ड करेंगे, जिनके पास आज मिलियंस में टेरा है और उनको लगता है कि यार 2 रुपए का प्राइस आ चुका है, तो वो कहीं ना कहीं पर एक अच्छा रिटर्न रेट मिलता है। तो ऐसे में लोग डेफिनेटली उसको सेल ऑफ करेंगे, बिकॉज ऑलरेडी 2021 का जो सिनेरियो है उसमें लोगों ने terra luna को एकदम डाउन जाते देखा है। तो रिकवरी का एक प्रपोजल डेफिनेटली 2.0 निकल कर आया है। 14 जून को इसके अंदर एक और नया इंपैक्ट आ रहा है, तब तक हम लोग LUNC के अंदर एक प्राइस इंपैक्ट देख पाएंगे। नेक्स्ट बुल रन के लिए ट्रेडिंग वैल्यू इंपैक्ट बोला जा रहा है और बर्न रेट को एक्सेलरेट करने की बात बोली जा रही है, तो हो सकता है नेक्स्ट crypto बुल मार्केट में ये वन डॉलर तक चला भी जाए। बट अकॉर्डिंग टू मी अगर मैं आपको बिल्कुल एक कंफर्म बात बोलूं, वन डॉलर तक की मैं वेट नहीं करूंगा और मुझे लगता है आप में से भी कोई नहीं करेगा। अगर एक एवरेज दस लाख LUNC किसी के पास हो, दस लाख मतलब वन मिलियन LUNC अगर किसी के पास हो और रेट अगर एक या दो रुपए भी जाता है तो भी दस लाख या बीस लाख रुपए बनते हैं। तो वाई, मतलब आपके पास दस लाख टोकन है और आपका एक रुपए का एक टोकन बिक रहा है, तो हम लोग क्यों वेट करेंगे कि वो अननेसेसरी एक डॉलर की वेट हो सकता है बढ़ते ही वो एकदम बहुत बड़े लेवल पर डाउन आए, जैसे हम लोगों ने मोस्टली प्रोजेक्ट्स में ऐसा देखा भी है कि हाइप से एक बार तो स्पाइक बनती है, लेकिन अचानक से यूटिलिटी या यूज केस ना होने की वजह से, पोटेंशियल ना होने की वजह से जब बड़े इन्वेस्टर उसको सेल ऑफ कर देते हैं एक लार्ज क्वांटिटी में, तो वो अचानक से चार से पांच गुना डाउन भी आ जाता है। So why to wait for one dollar? मतलब मेरे हिसाब से अगर मेरे पास ऑलरेडी अप्रॉक्स वन मिलियन के आसपास LUNC है, तो अगर LUNC का प्राइस वन या टू रुपीज तक भी हिट करता है नेक्स्ट बुल रन के मिड में या नेक्स्ट बुल रन आने से पहले तक इस प्रपोजल की वजह से, तो definitely I just need to sell it. इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि हमें LUNC का और वेट करना होगा, क्योंकि इतना रिकवरी भी अगर इसमें निकलती है तो I think it is the best recovery from this project. So this is the overall updates, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to trade in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.